Hello friends, welcome to my YouTube channel THE MISSION247. Dear students, जैसा कि आप सभी को पता है कि indian navy tradesman mate का result डिक्लेयर कर दिया गया था, लेकिन इसके cut off से रिगार्डिंग कोई जानकारी प्राप्त नहीं थी। इस जानकारी को प्राप्त करने के लिए हमने RTI भी लगाया था, जिसका reply अभी तो नहीं आया, लेकिन कुछ ऐसे बच्चे जो मेट्रो सिटी से बिलोंग करते हैं उनके RTI का reply आ चुका है और उन्होंने हमें कमेंट में ये बताया कि सर ऐसी ऐसी बात है। तो हमने सोचा कि इस पे वीडियो बनाया जाए और आप सभी को जानकारी दी जाए कि आखिरकार बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स का कमेंट क्यों आ रहा था कि हाँ इसमें सेटिंग किया गया है या मेरा result नहीं आया है। इसका cut off देखकर आपको भी पता लग जाएगा फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। इस वीडियो में ये भी देखेंगे कि आखिर RTI के अकॉर्डिंग waiting list आएगा कि नहीं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब तक हो सकता है, इन सभी से रिगार्डिंग इस, इस वीडियो में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर हम बात करें जनरल की, तो जनरल का cut off 92 गया है। ये जो cut off है ये आउट ऑफ 100 है, 100 में 92, यानी कि आप समझ सकते हैं कि cut off कितना हाई गया है फ्रेंड्स। शायद ही ऐसे एग्जाम्स होंगे इंडिया में जिसका cut off इतना ज़्यादा हाई जा सकता है। अगर आप पिछले cut off की बात करें तो वैकेंसी इसकी आधी थी, जो बच्चे अप्लाई किए थे उसमें भी ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिले, लेकिन उस समय का cut off, स्टार्टिंग का जो cut off था वो 79 के आसपास था। बाद में waiting list आया और waiting list में ये cut off जो है जनरल का 76 कर दिया गया। तो यानी कि उस समय 76 पर वैकेंसी में, जो वैकेंसी आई थी उसमें जॉब लग गया, लेकिन इस बार 92 cut off गया है यूआर कैटेगरी का। ठीक है, ओबीसी की बात करें अगर हम, तो ओबीसी का 89 गया है आउट ऑफ 100। तो आप देख सकते हैं कि कितना हाई cut off गया है। एससी का 76 और एसटी का 71 और ईडब्ल्यूएस का 76। ठीक है, आप देख सकते हैं ये RTI के द्वारा हम बता रहे हैं, उसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, वो जो RTI का reply आया है उसको आप वहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो यूआर का 92 cut off जाना ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात है फ्रेंड्स। आखिर इतना cut off क्यों गया है, इसके पीछे का कारण क्या है? क्योंकि पेपर, I think जब मैं पेपर का एनालिसिस किया था तो ये पेपर उतने भी इजी नहीं थे कि इतना cut off इसमें जाना चाहिए था। फिर भी आखिर क्या कारण रहा कि इतना हाई cut off गया कि जबकि वैकेंसी भी डबल थी, तो इसका अनुमान लगाना तो अभी असंभव है मेरे लिए, क्योंकि हमने जब cut off ही देखा तो मुझे थोड़ा सा अजीब, हम इतना खुद कभी एक्सपेक्ट नहीं किए थे कि इतना हाई cut off जा सकता है, वो भी indian navy जिसमें कुछ सिलेक्टेड बच्चे जाते हैं उसके लिए। ठीक है, आखिर इतना हाई cut off कैसे गया है, तो इसके लिए दो तीन कारण हो सकते हैं। या तो जो आप लोग कमेंट्स में हमको करके बता रहे हैं कि सर ऐसा ऐसा बात है, एक वो हो सकता है। नंबर टू कि पेपर काफ़ी इजी हो सकता है इसका।
हो सकता है कि पेपर इतने इजी हों क्योंकि बच्चे भी अभी जिनकी प्रिपरेशन अब धीरे-धीरे एक लेवल पे जा रही है, तो हो सकता है कि यही वजह हो कि मतलब बच्चे अच्छे अच्छे आए हों, चूँकि इसमें निगेटिव मार्किंग भी नहीं था। और पिछले बार अगर आप देखें तो पिछले बार वन आवर का टाइम दिया गया था, जबकि आपको 30 मिनट एक्स्ट्रा इस बार दिए गए हैं। तो हो सकता हो कि एक बड़ा फैक्टर यहाँ पे ये भी हो कि इसमें 90 मिनट आपको मिले हैं, जबकि पिछले वाले में 60 मिनट ही थे। प्लस में इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, हो सकता है पेपर का लेवल जो है काफ़ी इजी भी रहा हो। तो ये सभी कारण के वजह से cut off आपको इतने देखने को मिले हैं। हालांकि इतना ज़्यादा cut off हमने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि indian navy tradesman के लिए इतना हाई cut off जा सकता है, जबकि वैकेंसी भी अच्छी खासी थी, वैकेंसी उतनी कम नहीं कही जाएगी। ठीक है, अब रही बात कि आखिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब तक होगा, ठीक है, जिनका result हो चुका है उनके लिए, तो अभी तक कोई अपडेट इसके लिए नहीं आया है। RTI में जो इसका क्वेश्चन पूछा गया था, RTI में क्लियर क्लियर उन्होंने लिख दिया है कि ये हमारे अंडर में नहीं आता है, जिससे हम आपको ये बता पाएँ कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या होगा। फिर भी एक्सपेक्टेड अगर हम बताएं तो जनवरी दिसंबर के लास्ट में, ये जो दिसंबर चल रहा है, लास्ट दिसंबर तक आपको हो सकते हैं कि लेटर आने शुरू हो जाए, उसके बाद में आपकी joinning की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। I think last दिसंबर या फर्स्ट जनवरी से ये प्रक्रिया शुरू हो जानी चाहिए। ठीक है, अब रही बात waiting list आ सकता है कि नहीं, तो waiting list के रिगार्डिंग भी RTI में क्लियर लिखा हुआ है कि waiting list के बारे में भी उन्होंने कोई जानकारी नहीं दी है, क्योंकि उनके ये अंडर में नहीं आता है कि वो बता पाएँ कि इसमें waiting list आ सकता है कि नहीं। क्योंकि जितना हाई cut off गया है फ्रेंड्स, आप अनुमान लगा सकते हैं कि इसमें हो सकता है कि धांधली भी हुआ हो, हो सकता है कि ऐसे ऐसे बच्चे भी हों जिनको मतलब काफ़ी टैलेंट बच्चे भी जा सकते हैं। तो इसमें कुछ भी कहना अभी असंभव है, क्योंकि इस बारे में अभी कोई जानकारी प्राप्त नहीं हुई है। ठीक है, जब तक इसके बारे में कोई अच्छा सबूत नहीं मिल जाता, परफेक्ट सबूत नहीं मिलता, तब तक हम कुछ नहीं कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप अनुमान लगा लीजिए, अगर आपके इतने के आसपास में भी अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं, अगर यूआर में 90 के आसपास में आ रहे हैं, waiting list के लिए मैं बता रहा हूँ, अगर आपको 90 के आसपास में आ रहे हों, 88 के आसपास में ओबीसी में और 74 के आसपास में एससी और ईडब्ल्यूएस में, और 70 के आसपास में अगर आपका एसटी के आसपास में अगर इतना आपका आपको लगता है कि इतना मार्क्स अगर है, तभी आप इसके लिए वेट करिए, हो सकता है इसका है तो आपका result आ जाए। अदरवाइज़ हमें बहुत कम चांस लगता है फ्रेंड्स कि इसमें दोबारा waiting list आ सकता है। फिर भी आपका क्या राय है आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो कैसा लगा वो भी हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.